नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। आइए देखते हैं देश विदेश की प्रमुख खबरें। कतर में सजा पाने वाले आठ पूर्व नेवी अफसर रिहा, सात भारत लौटे। यूपीआई भुगतान सेवा अब श्रीलंका और मॉरिशस में शुरू। खुदरा महंगाई तीन महीने के निचले स्तर पर पहुंची। राजद के तीन विधायकों ने पाला बदला। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश ने जीता विश्वास मत, विपक्ष का वॉकआउट। पूर्व सीएम चौहान का कांग्रेस से इस्तीफा, भाजपा में जाएंगे। लंदन में बाइक गैंग के निशाने पर भारतीय, लूट के केस तीन गुना बढ़े। सीबीआई की रिपोर्ट, मध्य प्रदेश के पैंसठ नर्सिंग कॉलेज अयोग्य, चौहत्तर मानकों पर खरे नहीं। दिल्ली सील, भारी पुलिस तैनात, धारा 144 लागू। केंद्रीय मंत्रियों से वार्ता बेनतीजा, किसान आज दिल्ली कूच करेंगे। दक्षिण भारत में प्रत्याशियों की सूची पहले जारी करेगी भाजपा। चौदह लाख की आबादी वाले राफेह में बड़ा हमला, पैंसठ की मौत, दो बंधक रिहा कराए। हिमाचल में सत्रह से बर्फबारी की उम्मीद, पर्यटक उमड़े। पाकिस्तान में नवाज और जरदारी की पार्टी ढाई ढाई साल के लिए पीएम पद साझा करने को तैयार। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल का संदेश खाली दौरा, भाजपा के छह विधायक निलंबित। अयोध्या में केजरीवाल और मान ने रामलला के दर्शन किए। अमेरिका के चर्च में फायरिंग, पांच साल का बच्चा घायल। यूएई में भारी बारिश, तूफान से काफी शहरों में पानी भरा। उत्तराखंड में विवादित जगह पर पुलिस थाना बनेगा। हिलेरी ने उठाया बाइडेन की उम्र का मुद्दा, पार्टी के पिछड़ने का डर। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।